आज मैंने लंच में बहुत ही सिंपल सा खाना बनाया था, बस नॉर्मली चावल, चना का दाल और आलू गोभी मटर की सब्ज़ी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर गोभी को छोटा छोटा तोड़ ले रही हूँ। इस तरीके से आप आलू मटर गोभी की सब्ज़ी बनाना आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और साथ में ही मैं यहाँ पर चना दाल ले रही हूँ, अच्छे से इसे वॉश करके ट्रांसफ़र कर देंगे प्रेशर कुकर में और ऐड करेंगे एक से डेढ़ कप इतना पानी एंड बाद में हम दाल की कंसिस्टेंसी को मेंटेन कर लेंगे। और साथ में ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच इतना हल्दी। तो चलिए कुकर बंद कर देंगे और इसमें दो से तीन सीटी आने का वेट करेंगे। तो बस मैंने ढक्कन बंद कर दिया है एंड वापस से ले रही हूँ एक पैन और इसमें ऐड कर रही हूँ एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तो आलू गोभी मैं अक्सर सरसों तेल में बनाती हूँ, टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। एंड जब तेल गर्म हो जाए तो ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच इतना ज़ीरा और एक सूखी लाल मिर्च को तोड़कर ऐड कर रही हूँ और साथ में हींग। तो हींग तो मुझे बहुत पसंद है सब्ज़ी में, तो आप भी ज़रूर से ऐड करना। और साथ में ऐड कर दे रही हूँ एक छोटा चम्मच अदरक, लहसुन और हरे मिर्च दरदरा पिसा हुआ, चाहो तो फाइन चॉप करके भी ऐड कर सकते हो। तो हल्का सा सभी चीज़ों को सौटे कर लेंगे और साथ में ऐड कर दे रही हूँ स्प्रिंग अनियन। एंड ये नहीं है तो आप जो नॉर्मल वाला प्याज होता है उसे फाइन चॉप करके ऐड कर सकते हो। तो इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे एंड उसके बाद ऐड कर देंगे एक टमाटर, थोड़ा बड़ा बड़ा मैंने चॉप करके ऐड किया है और साथ में ऐड कर देंगे फूल गोभी। तो दोनों चीज़ों को हम अच्छे से भून लेंगे, मतलब हल्का सा सौटे होने तक। एंड उसके बाद ऐड कर दे रही हूँ बॉयल आलू, छोटा छोटा आलू था, बस दो टुकड़ा करके मैंने यहाँ पर ऐड किया है। और साथ में ही आधा से थ्री बाई फोर्थ कप इतना ऐड कर रही हूँ मटर। तो मैंने यहाँ पर फ्रीज मटर का इस्तेमाल किया, मार्केट में भी ईजिली आपको मिल जाएगा। एंड साथ में ऐड कर देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक और आधा छोटा चम्मच इतना हल्दी। तो बस सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे एंड ढक देंगे ताकि जो गोभी और मटर है अच्छे से पक जाए। एंड यहाँ पर दाल भी बिल्कुल अच्छे से पक चुका है, तो एक बार मैं इसे बिस्क कर ले रही हूँ। तो आप यहाँ पर चना दाल के अलावा कोई दूसरा दाल इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे कि मसूर दाल, राहड़ का दाल। एंड चलिए अब हम दाल के लिए एक तड़का बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर लिया पैन और इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच इतना सरसों का तेल। एंड जब तेल गर्म हो जाए तो ऐड कर देंगे एक लाल मिर्च, ज़ीरा और हींग। तो एकदम सिंपल सा मैं यहाँ पर दाल में तड़का लगाने वाली हूँ। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ एक प्याज, फाइन चॉप कर दिया है। तो अच्छे से हम प्याज को भून लेंगे एंड उसके बाद ऐड कर देंगे एक छोटा चम्मच पिसा हुआ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। बस इसे भी भून लेंगे। एंड साथ में ऐड कर दे रही हूँ एक बड़ा टमाटर, फाइन चॉप कर दिया है। टमाटर का दाल में फ्लेवर मुझे बहुत पसंद है, तो आप एक बार ज़रूर से ट्राई करना। एंड साथ में हल्का सा नमक ऐड कर दे रही हूँ ताकि जो टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। एंड इस स्टेज पर मैंने इसमें ऐड किया था लाल मिर्च, धनिया पाउडर जो कि स्किप हो गया, और साथ में मैंने दाल में ऐड किया था धनिया पत्ता और घी, तो आप ज़रूर से ऐड करना। एंड यहाँ पर हमारी सब्ज़ी भी बिल्कुल तैयार है। तो मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लिया था। एंड अब ऐड कर दे रही हूँ पानी। तो आपको ड्राई रखना या फिर पतला रखना है, आप उस हिसाब से पानी ऐड कर सकते हो। और साथ में ही लाल मिर्च और धनिया का पाउडर ऐड कर रही हूँ।
तो मेरे यहाँ मिक्स करके रखा हुआ रहता है तो ऐसा ऐड कर रही हूँ, चाहो तो अलग अलग ऐड कर लेना। और साथ में ही आधा छोटा चम्मच ऐड कर देंगे गरम मसाला। तो बस सभी चीज़ों को मिक्स करेंगे एंड ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे ताकि इसमें एक अच्छा सा उबाल आ जाए। एंड लास्ट मैंने इसमें भी धनिया पत्ता ऐड किया था तो आप ऐड कर लेना। एंड बस हमारा जो लंच है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो बस प्लेन चावल और साथ में ही दाल ऐड करेंगे चना का और सब्ज़ी। तो आप सब्ज़ी का लुक देख सकते हो, बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो आप एक बार इस तरीके से बनाना और साथ में ऐड कर देंगे सैलेड। तो बस सिंपल सा हमारा लंच बिल्कुल तैयार है। एंड सब्ज़ी और दाल की कंसिस्टेंसी आप अपने हिसाब से रख सकते हो जैसा आपको पसंद है। तो बस ट्राई करो, रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लो।